वेलकम टू माई चैनल माई कीचर में आपका सवागत है आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं पुरकुरे चटपटे करा रहे फ्रेंच फ्राइज की रेसिपी इसको घर पर बिल्कुल आसानी से बना जाता है फ्रेंच फ्राइज को बच्चे तो क्या बड़े भी खाना है उसे और भी अच्छी फ्रेंच फ्राइज बनती है मैंने सिंपल आलू ली है और इस तरह के आलू लेने है थोड़े फ्रैट से और बड़े आलू लेने है जिससे फ्रेंच फ्राइज लंबी-लंबी अच्छे सी सेप में कट जाए और यह देखी इस तरह पहले छील लेना फील पारैंघ में चीज़ करूँते लॉट कर दिने में पानि मेंले में में सब्सक्रीट क्लेट चीज़ लॉट बढ़ जेंगे object हाथ चेलने के बाद अब हम कटिंग करेंगे इस दर ही एक अलो उठाएंगे और पतली-मजारी पतली श्लाइस में कट कर ले ना ज्याधा मोटी और ज्याधा पतली भी होनी चाहिए अब कर दूसरी साइड से इस तरह से कट कर देना है और जो साइड के part बचे हुए है उनकी भी कट्टिंग करेंगे उनका भी साथ की साथ इस्तेमाल करेंगे यह दे नहों के पानी में डाल इसे प्रोसेस को तीन बार करना है और यहां पर मैंने साथ में एक बरतन में पानी उबाल लिया है और अब हम इसमें डालेंगे एक चमच नमत और कटे आलो की स्लाइस को डाल देंगे साथ में और टाइम देखके 5 मिन्ट उबालेंगे सिरुफ 5 मिन्ट अलका सा नरम करेंगे आलो को जादा नहीं गलाएंगे फ्रेंज फ्राइब को घर पर आसानी से बना जाता है इसमें जादा जंजट नहीं है आप एक बार जुरूर ट्राइ करें अपने बच्चों को घर पर ही सिनक्स बना कर खिलाएं और ये देखी 5 मिन्ट हो गए हैं गैस को बंद कर दिया है और अब हम चलने की मदद से निकाल लेंगे सारा पानी जटक के निकाल लेना है अगर आप मेरे चैनल पर पहले बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें लाइक करें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो पसंद आती हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कैसी लगी वीडियो और बैल को प्रेस करना ना भूले इसे मेरी नई नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएंगे और निकालने के बाद हमने एक सूती कप्डा लेना है या कोई कावल लेना है तोलिया उसके उपर रखके अच्छे से पॉंच लेना है सारे पानी को और एक प्लेट में रख देंगे अलग-अलग करके और हमें आधे घंटे के लिए पंखे के नीचे रखेंगे आधा घंटा सुखाना है ताकि जो पानी इनके अंदर है वो सारा सूप जाए इस तरह से अलग-अलग करके सिर्फ आधा घंटा रखेंगे और यह देखे आधा घंटे के बाद बिल्कुल शूप भी है जो आलो की स्लाइस है इनके अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं है और अब हम इनको तलेंगे उसके लिए मैंने एक कड़ाई में सर्षों का तेल लिया है आप कोई भी तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं जो भर में यूज करते हों खाने में उसी तेल का इस्तेमाल करें और मीडियम टू हाई फ्लेम रखेंगे एक बार में सारी स्लाइस नहीं आएंगे दो बार में तलेंगे हम पहले आधी तलेंगे और इस तरह से पर्ले 2-3 मिनिट पकने देंगे उसके बाद लिगिन दॡ़ा डूला तो लगे अच्छे से पका लेंगे पहली बार में हम 50% पकाएंगे यशे हाफ फ्राइ करेंगे आराम आराम से पल्टना है भलका ब्राउन होने के बाद निकाल लेंगे यह देखिए इस तरह का कलर चाहिए यह बिल्खुल हलका हलका प्राउन कलर है अब हम निकाल लेंगे आलो एक ऐसी सबजी है जो हर भर में पाई जाती है और आलो से कई तरह की स्नेक्स बनाए जाते हैं तो आप इस तरह से एक बार जरूर ट्राइब रहें फ्रेंज फ्राइज बनाए और अपने बच्चों को खिलाए बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं इस तरह की चीजे खाके अब हम जो बाकी की बचीवी हैं उनको भी पका लेंगे इसी तरह से डालेंगे और इसी तरह से अलका सा ब्राउन कलर करेंगे और निकाल लेंगे आराम आराम से निकालना है हाथ को बचा के हाथ भी जल सकता है तो ध्यान से निकालना है आप इनको half fry कर प्रीज में रख देना ग्लेघ में और जब पहले फ्रीजर में रखेंगे अब हम इनको एक घंटे के लिए फ्रीजर में रखेंगे ऐसा हम इसी यह करेंगे जिसे अच्छे से ठंडी हो जाएं और क्रिश्पी बने और एक घंटा होने के बाद तेल को फुल गरम करेंगे और दो बार में उसी तरह से अच्छे से क्रिश्पी होने तक पका लेंगे फुल गरम तेल में ही पकाना है अगर ठंडे तेल में पकाएंगे तो इनके अंदर ज्यादा तेल भर जाएगा और वो टेस्ट नहीं आएगा पुल गरम तेल में पकाने से एक दो यह क्रिश्पी बनेंगे और यह अपने अंदर ज्यादा तेल नहीं शोकेंगे यह देखे बहुत ही अच्छा कलर आया है अगर आप लाइट कलर रखना चाहते हैं थोड़ा सा कम पकाएं ज्यादा क्रिश्पी बनाने चाहते हैं तो दूसरे बैच को भी तलेंगे और छल्नी में निकालेंगे छल्नी में हम इसलिए निकालेंगे जो भी एक्स favorites होगा वह बाहर नेकल जाएगा और यह देखें दूसरे भैच को हमने हल्का सा ललाईट रखा है अगर आप हल्का डारक करना चाहते हैं तो वह भी पका सकते हैं और इस तरह भी पखा सकते हैं, दोरों इतरह से बहुत ही टेष्टी ट्रेंस फ्राइज बन कर तयार होंगे, और मैं इन के उपर ब्लेक साल्ट डालोंगी, आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं, और सोस के साथ चटनी के साथ खा सकते हैं, तो फिर चलिए मिलते हैं, लेक्स्ट CP के साथ, टेक केर.